नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता, हाजिर हूँ आपके सामने class 12th physics related एक और नया लेक्चर लेके। आज का हमारा है लेक्चर नंबर 4 और आज के इस लेक्चर में हम Coulomb's Law से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए और जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं उनसे संबंधित होंगे। तो क्वेश्चन मैंने यहाँ पर कुछ लिख दिए हैं, फिर हम कुछ और डिस्कस करेंगे, लेकिन चार क्वेश्चन मैंने यहाँ पर लिखे हैं, पहले हम इनको सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 1 आप भी मैं भी दोनों साथ पढ़ेंगे और सिंपल क्वेश्चन से शुरुआत करेंगे। क्या बोल रहा है question number 1, calculate the Coulombic force between a proton and an electron separated by 0.8 into ten to the power minus fifteen metre. तो क्वेश्चन नंबर 1 सॉल्यूशन, आप वीडियो पॉज करना और इस क्वेश्चन को अपने मन से सॉल्व करने की कोशिश करना, ठीक है। बहरहाल मैं सॉल्व करता हूं। तो हमारे पास क्या है, एक प्रोटॉन है, हम सब जानते हैं प्रोटॉन एक चार्ज पार्टिकल होता है, और एक इलेक्ट्रॉन है और इलेक्ट्रॉन भी एक चार्ज पार्टिकल होता है। तो यहां मेरे पास एक प्रोटॉन है और दूसरा मेरे पास क्या है, इलेक्ट्रॉन है, और दोनों एक दूसरे से कुछ डिस्टेंस पर रखे हुए हैं और सेपरेशन कितना है इन दोनों के बीच का, वो है 0.8 into ten to the power minus fifteen metre. अब एक चीज हम जानते हैं कि प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन दोनों चार्ज पार्टिकल है, और प्रोटॉन में कितना चार्ज होता है, charge on proton, Q on proton, ये होता है मेरे पास कितना, जितना इलेक्ट्रॉन पर चार्ज होता है उतना ही पॉजिटिव चार्ज प्रोटॉन पर होता है, यानी प्लस का कितना आ जाएगा ये 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. और चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन कितना होता है, जैसे ये होता है माइनस का 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. This is charge on electron. मुझे क्या करना है, इन दोनों के बीच लगने वाले कूलम्बिक फोर्स को निकालना है। अब कूलम्बिक फोर्स निकालने के लिए हमें Coulomb's Law लगाना पड़ेगा, and from Coulomb's law F is equal to क्या होता है, nine into ten to the power nine और इंटू में क्या आता है Q one Q two upon R square. सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात कर रखी है उसने, तो हम यहाँ पर क्या रखेंगे, यानी इस तरह से हम क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे, यानी डायरेक्शन की बात अभी हम नहीं करेंगे। Okay, now F equal to कितना हो जाएगा बताओ आप, F equal to nine into ten to the power nine into Q one की जगह क्या है मेरे पास, प्रोटॉन है, तो यानी कितना आ जाएगा, प्रोटॉन का चार्ज कितना है 1.6 into ten to the power minus nineteen और इंटू क्यू टू जो कितना है, चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब यहां पर बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि भाई चार्ज को साइन के साथ रखना है या फिर विदाउट साइन रखना है। तो आंसर बड़ा सिंपल है, जब कभी भी हम Coulomb's Law लगाएंगे और ये फॉर्मूला यूज करेंगे तो चार्ज को हम बिना साइन के रखेंगे, ठीक है, ध्यान रखना हमेशा, चार्ज को हम बिना साइन के रखेंगे। अब वो फोर्स का नेचर कैसा होगा, अट्रैक्टिव होगा या फिर रिपल्सिव होगा, वो हम पहले ही कमेंट कर देंगे।
अट्रैक्टिव होगा, रिपल्सिव होगा, ये कमेंट हम किसके बेस पर करेंगे कि दोनों चार्ज सेम है या फिर अपोजिट है। अगर अपोजिट होंगे तो क्या करेंगे, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, अगर सेम होंगे तो क्या करेंगे, रिपेल करेंगे। ये बात हम पहले ही कर लेंगे। लेकिन जब भी हम क्या करेंगे, ऐसे फोर्स फाइंड करेंगे तो यहां पर विदाउट साइन हम चार्ज की वैल्यू को पुट करेंगे, चाहे वो नेगेटिव चार्ज हो या पॉजिटिव चार्ज हो, हमें रखना क्या है उसको पॉजिटिव ही है, ठीक है। यानी सिर्फ क्या रखेंगे, मैग्नीट्यूड रखेंगे। तो कितना आ जाएगा बताओ यहाँ पर, तो this will be equal to 1.6 into ten to the power minus nineteen आ गया, और नीचे कितना आ जाएगा ये आर स्क्वायर, आर यानी क्या है मेरे पास आर ये दिया हुआ है, इसका स्क्वायर यानी कितना आ गया ये point eight into ten to the power minus fifteen का होल स्क्वायर, ठीक है। इसको सॉल्व कर दो, यही क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। अभी आप नए नए 12th में आ रखे हो और किसी बच्चे ने क्लास 11th में उतने सारे न्यूमेरिकल नहीं सॉल्व किए होते हैं, तो उसको इस टाइप के क्वेश्चन को करने में, करने में प्रॉब्लम होती है। वो जैसे ही पावर देखता है उसके दिल की धड़कनें बढ़ने लग जाती है। तो भाई इससे घबराने की बात तो बिल्कुल नहीं है, बहुत आसान होते हैं। देखो समझाता हूँ, एक आध क्वेश्चन समझाऊंगा तो फिर आप उसके बाद क्या हो जाओगे, एकदम तैयार हो जाओगे, ठीक है। देखो क्या करना है आपको, सबसे पहले इसको देखो, ये मेरे पास क्या है, ये इंटू ये दोनों सेम है तो इसका स्क्वायर हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा ये nine into ten to the power nine, फिर इंटू ये कितना आ जाएगा देखो one point six into ten to the power minus nineteen का इसको मैं होल स्क्वायर लिख सकता हूँ। ऐसा मैं क्यों कर सकता हूँ, देखो ये ये यानी दोनों क्या है सेम है, यानी दिस इंटू दिस क्या हो जाएगा इस पूरे का स्क्वायर, और डिवाइड में कितना आ जाएगा ये point eight into ten to the power minus fifteen का होल स्क्वायर, ऐसा कुछ आ जाएगा। अब देखो ये भी इसका भी स्क्वायर है, इसका भी स्क्वायर है, तो इन दोनों का मैं होल स्क्वायर लिख सकता हूं। तो इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करने के लिए एफ इक्वल टू कितना आ जाएगा ये nine into ten to the power nine और इंटू में कितना आ गया ये, इसको मैं लिख सकता हूँ कितना one point six into ten to the power minus nineteen upon ये कितना आ गया यहाँ पर point eight into ten to the power minus fifteen और इस पूरे का होल स्क्वायर, ठीक है। अब देखो ये मेरे पास पॉइंट एट है, ये वन पॉइंट सिक्स है, इस पॉइंट से मैं इस पॉइंट को काट सकता हूं, बहुत सिंपल होता है, यानी ये पॉइंट से ये पॉइंट कट जाएगा। कट जाएगा मतलब ये है मैंने यहाँ 10 से मल्टीप्लाई किया, नीचे भी 10 से मल्टीप्लाई किया, ऊपर सोलह हो जाएगा, नीचे कितना हो जाएगा 8 हो जाएगा, ठीक है। और इस 8 से इस 16 कितने में कैंसिल हो जाएगा दो बार, ठीक है, क्योंकि आठ दूना सोलह होता है। तो यहाँ से मेरे पास एफ इक्वल टू कितना आ गया nine into ten to the power nine और इंटू ये कितना आ गया मेरे पास ब्रैकेट के अंदर टू इंटू, अब देखो नीचे कितना है मेरे पास टेन की पावर माइनस फिफ्टीन है, अगर ये ऊपर जाएगा तो कितना हो जाएगा ये टेन की पावर प्लस फिफ्टीन हो जाएगा, ठीक है। हमने एक क्लास एट्थ में पढ़े थे कि अगर हम नीचे से अगर ऊपर आ रहे हैं यानी हर से अंश में आ रहे हैं तो पावर प्लस की माइनस और माइनस की प्लस हो जाती है, तो नीचे माइनस है तो ऊपर क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो आप क्या करोगे बताओ, एफ इक्वल टू कितना आ जाएगा ये nine into ten to the power nine into, इसको ऐसे रहने दो टू इंटू, अगर बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाती है, तो कितना आ जाएगा टेन की पावर, ये माइनस नाइनटीन है और ये कितना है मेरे पास प्लस फिफ्टीन, तो माइनस नाइनटीन प्लस फिफ्टीन कितना हो जाएगा ये माइनस फोर हो जाएगा, तो माइनस फोर और इस पूरे कितना आ जाएगा ये होल स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। इधर आते हैं तो यहाँ से मेरे पास F is equal to ये हो जाएगा कितना nine into ten to the power nine और मल्टीप्लाई में कितना आ जाएगा इस पूरे का होल स्क्वायर, इन दो का स्क्वायर कितना होता है भाई हमारे पास दो दूना चार आ जाएगा, और इंटू इसका square ten to the power minus four का स्क्वायर, तो पावर क्या हो जाती है मल्टीप्लाई हो जाती है, तो कितना आ जाएगा चार दूना आठ, तो टेन की पावर कितना आ जाएगा ये माइनस का एट आ जाएगा, ठीक। और ये कितना हो जाएगा नौ चौको छत्तीस होता है, तो नौ चौको छत्तीस यानी नाइन फोर जा थर्टी सिक्स और into ten to the power nine और इंटू कितना आ गया ten to the power minus eight. Again अगर बेस सेम हो तो पावर ऐड हो जाती है, तो यहाँ से एफ इक्वल टू कितना आ गया ये थर्टी सिक्स इंटू टेन की पावर नाइन प्लस माइनस एट हो जाएगा, और नाइन प्लस माइनस एट कितना आ जाएगा ये टेन की पावर वन आ जाएगा, यानी कितना आ गया थर्टी सिक्स इंटू टेन, तो यहाँ से फोर्स इक्वल टू कितना आ गया ये थ्री सिक्स जीरो न्यूटन। तो इतने न्यूटन का फोर्स लग रहा है इस प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन के बीच में, जब उन दोनों के बीच का सेपरेशन कितना है point eight into ten to the power minus fifteen metre है। अब बताओ ये फोर्स का नेचर कैसा होगा, अट्रैक्टिव या फिर रिपल्सिव? तो दोनों चार्ज कैसे हैं, अपोजिट हैं, तो force will be attractive. Force कैसा होगा, अट्रैक्टिव होगा। अगर आपसे पूछे यहाँ पर फोर्स की डायरेक्शन दिखाओ तो ये प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन को इधर की ओर खींचेगा और ये इलेक्ट्रॉन प्रो, सॉरी, और ये इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन को इधर की ओर खींचेगा। और अगर मैं ये बोलूं कि ये जो फोर्स है force on electron due to proton है, और ये फोर्स क्या हो जाएगा force on proton due to electron, और force on electron due to proton will be equal to, अगर वेक्टर फॉर्म में लिखूंगा माइनस का force on proton due to electron, क्योंकि कल ही हमने डिस्कस किया था कि जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है या फिर कूलम्बिक फोर्स होता है वो न्यूटन्स के थर्ड लॉ को भी फॉलो करता है। लेकिन इसका मतलब क्या हुआ कि इन दोनों के भी लगने वाला फोर्स क्या होगा, सेम होगा, बट डायरेक्शन क्या होगी, अपोजिट होगी, ठीक है। तो यहाँ से ये कंक्लूजन हमें देखने को, मतलब ये चीज़ हमने कल के लेक्चर से ले ली यहाँ पर, और ये क्या हो गया हमारा आंसर हो गया, और ये क्या हो गया फोर्स का नेचर हो गया। थोड़ा बहुत समझ में आया, आराम से चलेंगे और कॉन्सेप्ट को बेहतर तरीके से समझेंगे। अब बढ़ते हैं कहाँ की ओर, अपने अगले क्वेश्चन की ओर। और जो अगला क्वेश्चन है ना वो एक अलग कॉन्सेप्ट को आपके सामने रखेगा। एक बार इस क्वेश्चन को आप पढ़ो, ठीक है, मैं इसे मिटा रहा हूं, आप एक बार क्वेश्चन पढ़ो। <clears throat> क्या बोला देखो question, two positive charges Distance point one metre apart, दो पॉजिटिव चार्ज हैं जो एक दूसरे से पॉइंट वन मीटर पर रखे हुए हैं। फिर क्या बोल रहा है, रिपेल ईच अदर, ऑब्वियसली बात है दोनों पॉजिटिव हैं, क्या करते हैं, रिपेल कर रहे हैं। विथ फोर्स ऑफ 18 न्यूटन, अभी हमको फोर्स दे रखा है कितना है, 18 न्यूटन का फोर्स लग रहा है दोनों के बीच, और कैसा फोर्स है, रिपल्सिव फोर्स है। If the sum of the charges be 9 microcoulomb, यानी चार्जेस का सम कितना है, 9 माइक्रोकुलाम है, then calculate their separate value. यानी क्वेश्चन नंबर 2, देखो हमारे पास दो चार्जेस हैं, एक को मैंने कितना बोल दिया, Q1 बोल दिया, एक को मैंने Q2 बोल दिया, दोनों का सेपरेशन कितना दे रखा है उसने, बताओ भाई कितना है, 0.1 मीटर है। दोनों सेम चार्ज और रिपल्सिव फोर्स लगेगा, तो ये फोर्स इधर की ओर कितने न्यूटन का लग रहा है, 18 न्यूटन, तो फोर्स कितने का है, 18 न्यूटन, और इस पर फोर्स कहाँ की ओर होगा, इधर की ओर, again this force is 18 newton, ये फोर्स भी कितने न्यूटन का होगा, 18 न्यूटन का होगा। फिर उसने क्या बोल रखा है, if the sum of the charges is 9 microcoulomb, यानी Q1 प्लस Q2 कितना दे रखा है, Q1 plus Q2 is equal to 9 microcoulomb, then find their separate value. तो हमको निकालना है कि Q1 इक्वल टू क्या होगा और फिर Q2 इक्वल टू क्या होगा, ये हमें फाइंड करना है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। <clears throat> अभी आपको लग रहा होगा कि भाई कैसे निकलेगा यार, थोड़ा बहुत दिक्कत आ सकती है ना, या ऐसा हो सकता है क्वेश्चन ही गलत हो, ऐसा आपको फील आ रहा होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। क्वेश्चन बहुत आसान है। देखो क्यों आसान है, मुझे Q1 प्लस Q2 दे रखा है, अगर मैं कुछ भी करके क्या निकाल दूं, Q1 माइनस Q2 निकाल दूं, तो भाई फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अगर मेरे को Q1 प्लस Q2 दे रखा है और कुछ ऐसा करूं, मैं मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन लगाऊं या फिर कुछ मैथमेटिक्स की गलियारों में कूच करूं और Q1 माइनस Q2 निकाल दूं, तो सिंपल क्या बन गया, दो इक्वेशन बन गई, दो वेरिएबल वाली, सॉल्व कर देंगे हम इसको, ठीक है, एलिमिनेशन मेथड से, सिंपल है। तो अभी एम क्या है मेरा, Q1 माइनस Q2 निकालना। एक बार Q1 माइनस Q2 निकल गया तो फिर Q1 Q2 आसानी से निकल जाएंगे। अब Q1 माइनस Q2 निकालने के लिए एक काम कर रहा हूं मैं, Q1 माइनस Q2 का होल स्क्वायर निकाल रहा हूं, ठीक है, समझो जरा, Q1 माइनस Q2 का होल स्क्वायर निकाल रहा हूं, तो ये क्या हो जाएगा, देखो ये हो जाएगा Q1 square plus Q2 square और प्लस कितना हो जाएगा ये 2 Q1 Q2 हो जाएगा, ठीक। ये बात तो समझ में आती है ना, सिंपल ए माइनस, सॉरी यहाँ माइनस आएगा, सिंपल ए माइनस बी का फॉर्मूला मैंने यहाँ पर लगा दिया। अब मैं यहाँ पर एक और स्टेप ले रहा हूँ, मैं यहाँ पर plus two Q one Q two कर दे रहा हूँ और माइनस का two Q one Q two कर दे रहा हूँ। ऐसा करने से इस left hand right hand side में कोई फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैंने यहाँ पर two Q one Q two add कर दिया और two Q one Q two minus कर दिया, अगेन कंडीशन पहले वाली होगी। लेकिन ऐसा करने से मुझे एक फायदा हुआ, मैं यहाँ से क्या लिख सकता हूँ, Q one minus Q two का whole square is equal to, इसको और इसको एक साथ लिख दो, कितना आ जाएगा ये Q one square plus Q two square और प्लस का two Q one Q two, और इन दोनों को एक साथ लिख दो तो ये माइनस है, ये माइनस है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा ये प्लस का four Q one Q two आ जाएगा। अब बताओ भाई, ये एक फॉर्मूला बन के निकल के आ गया। ये फॉर्मूला क्या है, Q one square plus Q two square plus two Q one Q two equal to Q one plus Q two का होल स्क्वायर। तो ये चीज निकल के है ना ब्रैकेट के अंदर, ये क्या है Q one plus Q two का होल स्क्वायर है। ये तो ऐसे रहा Q one minus Q two का whole square, this is equal to, ये क्या निकल के आया Q one plus Q two का होल स्क्वायर, और प्लस कितना आ गया ये प्लस नहीं आएगा, क्या आएगा माइनस आएगा, ठीक है, सॉरी फॉर दिस, ये minus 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 plus हो जाएगा, लेकिन साइन किसका रहेगा माइनस का, तो माइनस का कितना आ गया ये four Q one Q two आ गया। देखो ये वैल्यू मुझे दी हुई है Q one plus Q two equal to कितना है नाइन माइक्रोकुलाम, इसलिए मैंने ये किया। तो Q one minus Q two equal to, और Q one plus Q two कितना है नाइन माइक्रोकुलाम, तो नाइन माइक्रोकुलाम का होल स्क्वायर और माइनस कितना आ गया ये four Q one Q two. अब कुछ ऐसा करो कि इस Q one into Q two की वैल्यू निकाल दो, और एक बार अगर Q one into Q two निकल गया तो क्या निकल जाएगा Q one minus Q two निकल जाएगा। अब ये निकालने के लिए मुझे कहाँ जाना पड़ेगा, अपने Coulomb's Law के पास। तो since from Coulomb's law we have F is equal to nine into ten to the power nine into क्या होता है Q one Q two upon R square. R square करने का मतलब इन दोनों के बीच के डिस्टेंस का स्क्वायर, यानी कितना आ जाएगा ये पॉइंट वन का होल स्क्वायर, ऐसा कुछ आ गया। मुझे चाहिए क्या, और एफ की वैल्यू कितने देखिए अठारह दे रखी है, एटीन दिया है, ये देखो एफ की वैल्यू कितनी है अठारह, तो eighteen equal to nine into ten to the power nine into Q one Q two और डिवाइड में कितना आ गया ये, ये आ जाएगा कितना वन का स्क्वायर, यानी कितना आ जाएगा पॉइंट जीरो वन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं Q one into Q two निकालूं, जो यहाँ डिवाइड में है इधर जाके मल्टीप्लाई में चला जाएगा, और जो यहाँ मल्टीप्लाई में है इधर जाके डिवाइड में चला जाएगा, तो कितना आ जाएगा ये अठारह इंटू पॉइंट जीरो वन और डिवाइड में कितना आ गया nine into ten to the power nine, nine into ten to the power nine, ऐसा कुछ आया। और ये कितना आ गया देखो नौ दूना अठारह हो गया, ये कितना हो गया नौ दूनी अठारह, और इसको ऊपर भेज दो तो कितना आ जाएगा ये Q one into Q two is equal to two into two into point zero one into ten to the power minus nine, ऐसा कुछ हुआ। ये मेरे पास ten to the power minus two है, और ten to the power minus nine, ten to the power, देखो ऐसा करेंगे ना, Q one Q two equal to two into ये क्या है ten to the power minus two और into ten to the power minus nine, इसको मैं ten to the power minus two लिख सकता हूँ, ठीक। तो यहाँ से मेरे पास Q one Q two is equal to two into ten to the power minus two minus nine, कितना हो गया ये माइनस इलेवन। अब एक काम करो, इसको Q one Q two is equal to, इसमें लिख सकता हूँ क्या, twenty into ten to the power minus twelve, ठीक है। इतना क्या आ जाएगा, Q one into Q two है, इतना कूलाम स्क्वायर आ जाएगा। ध्यान देना, ये कूलाम स्क्वायर निकल के आएगा, क्यों Q one into Q two निकल के आ रखा है, ठीक है। तो यहाँ से मेरे पास Q one into Q two equal to, देखो इसे मैं लिखता हूँ twenty into ten to the power minus six का whole square into C square. तो यहाँ से मेरे पास Q one into Q two equal to twenty into ten to the power minus six क्या होता है, माइक्रो, तो कितना आ जाएगा ये माइक्रो स्क्वायर कूलाम स्क्वायर। तो Q one into Q two की वैल्यू कितनी निकल के आ गई, ट्वेंटी माइक्रो कूलाम का होल स्क्वायर। तो ये वैल्यू पुट कर दो यहाँ पर, तो कितना आ जाएगा ये Q one minus Q two का whole square is equal to, ये कितना आया नौ नम इक्यासी होता है ना, <clears throat> नौ नम इक्यासी, और ये कितना आ जाएगा micro coulomb, micro square coulomb square, और माइनस का फोर इंटू इसकी वैल्यू कितनी है, यहाँ से उठा के पुट कर दो, ये कितना आ जाएगा twenty micro square coulomb square, ठीक है। तो ये मेरे पास आया कितना Q one micro square coulomb square minus का कितना आ गया ये चार दूना आठ अस्सी माइक्रो स्क्वायर कूलाम स्क्वायर। तो दिस इज इक्वल टू अस्सी में से इक्यासी में से अस्सी क्या कितना बचा एक, this is micro square coulomb square. ये क्या निकल के आया मेरे पास Q one minus Q two का होल स्क्वायर इतना निकल के आ गया। अब अगर यहाँ से मैं Q one minus Q two निकालूंगा तो कितना आ जाएगा ये एक का रूट कितना होता है, इधर का रूट हो जाएगा, और एक का रूट कितना होता है एक ही होता है, और ये माइक्रो स्क्वायर कूलाम स्क्वायर है तो कितना बच जाएगा सिर्फ माइक्रो कूलाम। तो कितना आ गया ये वन माइक्रो कूलाम। ये क्या निकला Q one minus Q two, और मेरे पास Q one plus Q two equal to कितना है नाइन माइक्रो कूलाम, नाइन माइक्रो कूलाम। दोनों को ऐड कर दो, ऐड करने के बाद ये कैंसिल हो जाएंगे, तो यहाँ से मेरे पास twice of Q one is equal to कितना आ गया ये टेन माइक्रो कूलाम। तो यहाँ से मेरे पास क्यू वन इक्वल टू कितना आ गया फाइव माइक्रो कूलाम। क्यू वन निकल गया, अब क्यू टू भी निकल जाएगा फिर। तो क्यू टू निकलने के लिए एक काम करो, इसको उठा के यहाँ पुट कर दो, तो Q two is equal to कितना आ गया ये नाइन माइनस का फाइव आ जाएगा। इस क्यू वन को इधर भेज दूंगा तो नाइन माइनस का क्यू वन आ जाएगा, और नाइन माइनस क्यू वन की वैल्यू कितनी है फाइव है, इतना माइक्रो कूलाम। तो यहाँ से मेरे पास क्यू टू इक्वल टू कितना आ गया फोर माइक्रो कूलाम। तो क्यू वन और क्यू टू की सेपरेट वैल्यू क्या निकल के आई नाइन माइक्रो कूलाम और सॉरी फाइव माइक्रोकुलाम और फोर माइक्रोकुलाम। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अब इसी टाइप से आपके सामने अलग अलग तरह से क्वेश्चन फ्रेम कर सकता है। आपसे हो सकता है एग्जाम में वो Q1 one minus Q two दे दे और आपसे ये पूछे कि भाई आप बताओ Q1 और Q2 की सेपरेट वैल्यू क्या है। अगेन आप क्या करोगे, यहाँ पर Q1 प्लस Q2 का होल स्क्वायर लगाओगे, फिर यहाँ पर कुछ ऐसा करोगे मैथमेटिकल इधर उधर करोगे और यहाँ पर Q1 माइनस Q2 का होल स्क्वायर बनाओगे। ओके, तो अब आपके दिमाग में समझ में आ रहा होगा किस टाइप का क्वेश्चन यहाँ पर फ्रेम हो सकता है। क्लियर है बात? तो ये क्या था हमारा क्वेश्चन नंबर टू था। आई होप आपको समझ में आया होगा। समझ में आया तो क्या करो, उसका स्क्रीनशॉट ले लो या फिर अपने कॉपी में नोट कर लो। नोट्स बनाने हैं, जो नोट्स नहीं बनाएगा वो बाद में पछताएगा, ध्यान रख लेना तुम लोग, ठीक है। खाली देख के ऐसे देख रहे हो, एक हाथ से खाना खा रहे हो, एक हाथ से इंस्टाग्राम स्क्रॉल कर रहे हो, ऐसे नहीं होगा। ये करो इसको, ऐसे नहीं बनेगा काम। क्लियर है बात? ओके, मैं इसको मिटा रहा हूँ। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोल रहा है? Question number three, two identical metallic ball A and B have charge 40 and minus 10 microcoulomb. The distance between them is 2 meter. What is the magnitude and type of force acting between them? ये क्वेश्चन का पहला पार्ट है यहाँ तक। उसके बाद क्वेश्चन का दूसरा पार्ट शुरू होता है। क्या बोल रहा है? They are touch to each other again separated by a distance 2 metre. दोनों को एक दूसरे के साथ टच किया जाता है, फिर उनको अगेन दो मीटर पर रख दिया जाता है। From each other calculate the new force acting between them. उनके बीच लगने वाला अब जो नया फोर्स है वो कितना होगा, अब हमें ये फाइंड करना है। पहले यहां तक का क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्या बोल रहा है, हमारे पास दो मेटेलिक बॉल हैं, एक बॉल का नाम ए दे दिया और एक बॉल का नाम बी दे दिया। अब ऑब्वियसली बात है ये बॉल क्या होंगी, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस के कंपेयर में बहुत छोटी होंगी, इसलिए हम इनको as a point charge assume कर सकते हैं। और जो डिस्टेंस है यहां से यहां तक ये कितनी दे रखी है, r equal to two metre हमें दे रखी है। और क्यू ए की वैल्यू कितनी है, क्यू ए दे रखा है हमें कितना, 40 माइक्रोकुलाम, और क्यू बी दे रखा है वो कितना, माइनस का 10 माइक्रोकुलाम। यानी दोनों चार्ज कैसे हैं, अपोजिट है। अब नेचर का पता तो यहीं चल गया, उसने बोला है कि what is magnitude and type of force, तो टाइप ऑफ फोर्स क्या हो जाएगा, अट्रैक्टिव। तो फोर्स लग, कैसा लग रहा होगा, अट्रैक्टिव। ये इसको इधर की ओर अट्रैक्ट कर रहा होगा और बी वाला ए को इधर की ओर अट्रैक्ट कर रहा होगा, तो type of force is attractive, ठीक है। और ऐसा ही बोल सकते हो, अगर टाइप ऑफ फोर्स में ऐसे बोल सकते हो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है और वो भी कैसा है, अट्रैक्टिव, ठीक है। ये भी आंसर हो सकता है। पहला तो इलेक्ट्रोस्टैटिक होगा क्योंकि क्या है, चार्जों के भी फोर्स लग रहा है, और दूसरा किस नेचर का होगा, वो भी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स अट्रैक्टिव नेचर का होगा। ओके, क्योंकि दोनों चार्ज कैसे हैं, दूसरे के अपोजिट हैं। अब फोर्स का मैग्नीट्यूड निकालना है तो फोर्स F इक्वल टू क्या होता है, nine into ten to the power nine into क्या आ जाएगा, Q A into Q B upon में कितना आ जाएगा, डिस्टेंस का स्क्वायर। ठीक है, तो F इक्वल टू कितना आया है, nine into ten to the power nine, Q A की वैल्यू देखो फोर्टी माइक्रोकुलाम है, माइक्रो का मतलब अभी मैंने डिस्कस कर रखा है ten to the power minus six coulomb हो जाएगा। सेम यहाँ भी ये कितना आ जाएगा, आप बताओ, माइनस साइन के साथ रखूं या फिर विदाउट माइनस साइन रखूं, आंसर है विदाउट माइनस साइन। तो कितना आ जाएगा यहाँ पर ten into ten to the power minus six और कुलाम आएगा, कुलाम में हटा दे रहा हूँ, ठीक है, upon R square, R square यानी टू का स्क्वायर, और ये कितना आ गया यहाँ पर दो का <clears throat> स्क्वायर आ गया, सॉरी। सॉल्व करो फिर इसको आप, देखो अब कितना आ जाएगा, F equal to nine into, ये सारा जो नंबर है उनको एक साथ ले आओ, तो nine into forty into ten, अब जितने पावर वाले हैं उनको एक साथ ले आओ, कितना है ये ten to the power nine into ten to the power minus six into ten to the power minus six, और अपॉन में कितना आ गया ये, दो दूना कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, इससे कैंसिल हो कितने टाइम, <clears throat> दस टाइम, तो यहाँ से एफ इक्वल टू कितना आ गया ये नाइन इंटू दस इंटू दस कितना हो जाएगा ये सौ हो जाएगा, इंटू देखो इन सब की बेस सेम है तो पावर क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है, तो टेन की पावर कितना आ जाएगा ये नाइन प्लस माइनस का सिक्स प्लस फिर माइनस का कितना आ जाएगा सिक्स आ जाएगा, और अपॉन में कितना आ गया, अपॉन में कुछ नहीं है, अपॉन में वन है तो वन लिखने की जरूरत है नहीं। तो यहाँ से F इज इक्वल टू कितना आ गया ये नौ इंटू सौ यानी कितना आ जाएगा नौ सौ into ten to the power कितना बचेगा, देखो ये मेरे पास नाइन माइनस का बारह आ गया, छः माइनस छः माइनस छः माइनस बारह आ जाएगा। तो यहाँ से मेरे पास F इक्वल टू कितना आ गया ये नौ सौ into ten to the power minus three आ गया। अगर मैं माइनस थ्री को इधर लिखूंगा तो इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, माइनस थ्री यानी हज़ार से डिवाइड करना हुआ, तो कितना आ गया ये पॉइंट नाइन न्यूटन। और नेचर कैसा हो जाएगा, अट्रैक्टिव, अट्रैक्टिव नेचर का फोर्स लगेगा और फोर्स का टाइप क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक। ओके, तो ये क्या हो गया हमारे क्वेश्चन का पार्ट वन हो गया। अब पार्ट टू जो है वो इंटरेस्टिंग है भाई। अब हमने क्या किया, इन दो बॉल को एक दूसरे के पास मिलाया, ठीक है, इन दो बॉल को ऐसे, ये बॉल ए है, ये बॉल बी है, दोनों को टच किया मैंने। पहले इनिशियली इसमें चार्ज कितना था, क्यू ए था, और इसमें चार्ज कितना था, क्यू बी था। अब जैसे ही मैंने टच किया इनको, तो टच करने से क्या होगा, यहाँ पर अगेन चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन होगा। ये दिमाग में रख लो कि जैसे हम दो बॉल को टच करते हैं, अगर उन दोनों में चार्ज अलग अलग है तो उनमें चार्ज रीडिस्ट्रीब्यूट होता है। और रीडिस्ट्रीब्यूट कैसे होगा? अगर मैंने उन दोनों को टच किया तो वो चार्ज तब तक रीडिस्ट्रीब्यूट रीडिस्ट्रीब्यूट होगा जब तक दोनों में चार्ज सेम ना हो जाए। ठीक है, ये ध्यान रखना बात को। तब तक यहाँ पर चार्ज का रिडिस्ट्रीब्यूशन होगा जब तक कि दोनों में चार्ज सेम ना हो जाए। अब वो सेम चार्ज कितना होगा? वो चार्ज होगा कितना? इन दोनों चार्ज के एवरेज के बराबर। तो इसमें पहले चार्ज कितना था? क्यू ए, इसमें चार्ज कितना था? क्यू बी। अब जो दोनों में नया चार्ज हो जाएगा क्यू, <clears throat> वो कितना हो जाएगा? Q A plus Q B divided by two के बराबर। ये कॉन्सेप्ट है, इसको याद रखना, ठीक है। तो यहाँ से मेरे पास Q इक्वल टू क्यू की जो कितना आ जाएगा, क्यू की जो आ गया मेरे पास कितना, 40 माइक्रोकुलाम, और इसकी जो कितना आ जाएगा, ये प्लस है और इसकी वैल्यू माइनस है तो माइनस का कितना आ जाएगा ये 10 माइक्रोकुलाम। अब यहाँ पर विद साइन रखना है, ठीक है, क्योंकि चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है। यहाँ पर हम Coulomb's Law लगा रहे हैं कि पॉजिटिव ही रखना है, मैग्नीट्यूड ही रखना है। ये किसके लिए है? Coulomb's Law के लिए है। जब हम Coulomb's Law यूज कर रहे हैं, ये फॉर्मूला यूज कर रहे हैं तब है, लेकिन यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं कि कितना चार्ज होगा वो फाइंड कर रहे हैं, तो यहाँ पर विद साइन रखना पड़ेगा। हम चार्ज का एल्जेब्रा कर रहे हैं, तो हमने पढ़ा है ना चार्ज का एल्जेब्रा जैसे पॉजिटिव और नेगेटिव नंबर होते हैं उसी के अकॉर्डिंग होता है। तो अगर उसके अकॉर्डिंग होता है तो साइन यहाँ पर हमें <clears throat> रखना पड़ेगा, तो माइनस टेन आ जाएगा और डिवाइड में कितना आ जाएगा टू, तो क्यू इक्वल टू कितना आ गया ये थर्टी, क्यू का चालीस में दस किया thirty microcoulomb upon two and this is equal to fifteen microcoulomb. और चिपकाया, अब इनमें चार्ज रिडिस्ट्रीब्यूट होगा और दोनों में कितना चार्ज आ जाएगा फिफ्टीन माइक्रोकुलाम। अब मेरे पास दोनों बॉल अगेन से कहां पर रख दिए हमने, एक दूसरे से आर इक्वल टू टू मीटर की डिस्टेंस पर रख दिए, और अगेन यहाँ पर चार्ज ऑन वन कितना आ गया फिफ्टीन, या चार्ज ऑन ए फिफ्टीन माइक्रोकुलाम और चार्ज ऑन बी अगेन कितना आ जाएगा फिफ्टीन माइक्रोकुलाम आ जाएगा, ठीक है। अब फोर्स निकालना तो हमारे लिए बाएं हाथ का खेल है, तो फोर्स एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा, <clears throat> यहाँ लिखूं तो इस केस में लगने वाला फोर्स केस सेकंड है, ठीक है। फोर्स इक्वल टू क्या होता है nine into ten to the power nine into Q A into Q B upon में कितना आ जाएगा आर स्क्वायर, तो एफ इक्वल टू कितना आ जाएगा nine into ten to the power nine, Q A की वैल्यू कितनी है फिफ्टीन इंटू, ओ ये क्या लिख दिया मैंने एम्पियर कूलाम आएगा, ठीक, fifteen into ten to the power minus six coulomb और इंटू इसमें भी कितना आ गया ये fifteen into ten to the power minus six coulomb और अपॉन में आर स्क्वायर यानी कितना आ जाएगा ये चार आ जाएगा, दो का स्क्वायर, दो का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। सॉल्व करो थोड़ा फिर इसको, ये आ गया मेरे पास कितना एफ इक्वल टू Nine into ten to the power nine into पंद्रह इंटू पंद्रह कितना आ जाएगा ये टू टू फाइव, दो सौ पच्चीस into ten to the power minus six minus six minus का ट्वेल्व और अपॉन में कितना आ गया भाई फोर आ गया। तो यहाँ से मेरे पास एफ इज इक्वल टू नौ पंचे पैंतालीस की पाँच हासिल लगो चार, नौ दूना अठारह, अठारह और चार बाईस की दो हासिल लगो दो, नौ दूना अठारह उन्नीस बीस, ठीक है, और अपॉन में कितना आ गया ये फोर आ गया और इंटू कितना आ गया टेन टू दी पावर नौ माइनस बारह कितना आ गया माइनस का थ्री। इतना न्यूटन क्या लगेगा, फोर्स लगेगा। अब बताओ इस केस में फोर्स का नेचर कैसा होगा, अट्रैक्टिव और रिपल्सिव? आंसर है दोनों में चार्ज सेम हो गया है, 15 माइक्रोकुलाम 15 माइक्रोकुलाम, तो force will be repulsive. Force किस नेचर का होगा भाई, रिपल्सिव नेचर का होगा, और होगा तो इलेक्ट्रोस्टैटिक ही, लेकिन नेचर कैसा हो जाएगा अभी, रिपल्सिव हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या था हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड था। वन हो गया, टू हो गया, थर्ड हो गया। अब आते हैं कहाँ की ओर, क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। आप लोग थोड़ा थक गए हो तो थोड़ा सा क्या कर लो, लिटिल लिटिल पानी पी लो और या फिर <clears throat> थोड़ा सा रेस्ट करके आओ, फिर दोबारा से कहाँ आते हैं हम, क्वेश्चन नंबर फोर में आते हैं। और फोर जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से मैंने देखा गया है हर एक साल छोड़ के एक क्वेश्चन आया हुआ है इस क्वेश्चन नंबर फोर वाले कॉन्सेप्ट से। पढ़ो एक बार क्वेश्चन नंबर फोर क्या लिखा है। अगर आप तंदुरुस्त होकर आ गए हैं और थोड़ा सा रेस्ट करके आ गए हैं, थोड़ा सा आपका स्क्रीन टाइम भी बच जाएगा। होता है क्या ना, जब हम बहुत देर तक स्क्रीन में देखते हैं तो हमारी आंखों में दर्द होने लगता है और वो दर्द फिर बाद में आपके लिए हानिकारक हो सकता है। तो पढ़ाई कैसे होती है, थोड़ी देर पढ़ो फिर आराम करो, थोड़ी देर पढ़ो फिर आराम करो। फिर आराम ये नहीं कि आराम चार घंटे का हो गया, पढ़ना दस मिनट का हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक। क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक, आओ फोर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, two point charges of one microcoulomb and minus का point two five microcoulomb are placed in air. और इन एयर बोला है यानी मीडियम चेंज हो गया, अभी वैक्यूम में नहीं है, लेकिन with a assumption we can assume this air as a vacuum. हम अज्यूम कर सकते हैं कि जो एयर है वो क्या है, वैक्यूम की तरह हम इसको ट्रीट कर सकते हैं, ठीक। क्लियर है बात इतनी? ओके, अगर इतना बात क्लियर है तो आगे बढ़ते हैं। At a distance point four zero metre from each other, find out at which point on the line joining two charges should a third charge is to should a third charge is so that no force act on it. देखो क्या बोल रहा है क्वेश्चन, मेरे पास दो चार्जेस हैं, एक ये है और एक ये है। इस चार्ज की वैल्यू कितनी बोल लिखी उसने, कहा गया ये है वन माइक्रोकुलाम, ये कितना है मेरे पास वन माइक्रोकुलाम, और ये कितना है माइनस का पॉइंट टू फाइव माइक्रोकुलाम, ओके। और इन दोनों के बीच का सेपरेशन कितना बोल रखा है, are separated by point four zero metre. In ये डिस्टेंस यहां से यहां तक ये कितनी है, पॉइंट फोर जीरो मीटर है, ठीक है। फिर ये बोल रखा है इन दोनों को ज्वाइन करने वाली लाइन, यानी ये लाइन, ये कौन सी लाइन है? This is line joining charge 1 microcoulomb and minus का 2.5 माइक्रोकूलम। इस लाइन में किस पॉइंट पर मैं एक थर्ड चार्ज रखूं कि उस चार्ज पर, उस पॉइंट पर लगने वाला फोर्स जीरो हो जाए, या बोलते हैं लगने वाला इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जीरो हो जाए। अब वो चार्ज मैं यहां रखूं, यहां रखूं या फिर यहां रखूं, पहले हमें ये डिसीजन लेना पड़ेगा कि हमें चार्ज रखना कहां है, इधर रखना है, इधर रखना है, इधर रखना है। इसको ऐसे ही बोल सकता हूं कि चार्ज को दोनों चार्जों के बीच में रखना है, या फिर लेफ्ट में रखना है, या फिर राइट में रखना है। ओके, अब मैं एक काम कर रहा हूं, सबसे पहले मैं अज्यूम कर लेता हूं, मैंने इस लाइन जो इनको लाइन ज्वाइन कर रही है, इन दोनों के बीच में मैंने कहीं इस पॉइंट पर उस थर्ड चार्ज को रखा। मैंने यहां पर एक क्यू चार्ज रख दिया, वो थर्ड चार्ज, क्यू चार्ज की वैल्यू मैंने कितनी बोल दी, सॉरी जो थर्ड चार्ज है उसकी वैल्यू कितनी बोल दी मैंने, क्यू बोल दी, जो कि पॉजिटिव है। अब ध्यान समझना बात को। अब इस क्यू चार्ज पर 1 माइक्रोकूलम कहां की ओर फोर्स लगाएगा? ऑफ कोर्स ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव इसको रिपेल करेगा, यानी इधर की ओर फोर्स लगाएगा, यानी इन दिस डायरेक्शन। अब माइनस का 2.5 माइक्रोकूलम इस क्यू चार्ज पर कहां की ओर फोर्स लगाएगा? देखो ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, ये इसको अट्रैक्ट करेगा, ये क्या करेगा, इसको अट्रैक्ट करेगा। यानी यहां पर इन दोनों के बीच में अगर मैं किसी भी पॉइंट पर इस प्लस क्यू चार्ज को रखूंगा तब इसमें लगने वाला जो फोर्स होगा वो एक ही डायरेक्शन में होगा, यानी इसके द्वारा लगने वाला फोर्स और इसके कारण लगने वाला फोर्स दोनों कहां है, एक ही डायरेक्शन में है। क्या यहां पर कभी किसी पॉइंट पर फोर्स जीरो हो सकता है? जरा समझो ना, ऐसे एनालाइज करो, सोचो, हमेशा इन दोनों के बीच में यहां से लेकर यहां तक इस प्लस क्यू चार्ज पर लगने वाला फोर्स दोनों चार्जों के कारण, यानी इसके कारण भी इसके कारण भी, दोनों सेम ही डायरेक्शन में है। क्या कभी ऐसा होगा कि इन दोनों फोर्सों का इफेक्ट जीरो निकल के आए? ऐसा कभी हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि दोनों कहां हैं, सेम डायरेक्शन में है। क्लियर बात? ओके, अगर इतनी बात क्लियर है यानी वो पॉइंट इन दोनों के बीच में तो नहीं होने वाला, ये बात पक्की हो गई है। और यहां से कॉन्सेप्ट बना लो कि अगर चार्ज अपोजिट होंगे तो वो जो पॉइंट है कौन सा वाला, ये वाला जहां पर फोर्स जीरो होगा, वो पॉइंट इन दो अपोजिट चार्ज के बीच में लाई नहीं करेगा। तो कहां लाई करेगा? इनके बाहर, यानी कहां, या कहीं यहां, या तो वो पॉइंट यहां होगा या फिर यहां होगा, हम कहीं भी चूज कर सकते हैं। देखो यहां क्यों होगा, यहां तो होगा नहीं, यहां मिटा दो तो यहां होगा, कहां, यहां। अब क्यों होगा यहां? ये वाला चार्ज इसको क्या करेगा बताओ, इसको ये करेगा भाई अट्रैक्ट, ऐसे करेगा नहीं करेगा, क्योंकि ये पॉजिटिव है नेगेटिव, ये क्या करेगा अट्रैक्ट इधर की ओर। माना लेट अस से this force is F one, इस फोर्स को मैंने क्या बोल दिया, एफ वन बोल दिया। अब यहां पर ये क्या करेगा, इसको रिपेल करेगा, क्योंकि ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, ये क्या करेगा repel. Let us say this force is F two, इस फोर्स को मैंने क्या बोल दिया, एफ टू बोल दिया। ये फोर्स क्या हो गया एफ वन, सॉरी ये फोर्स F1 और ये फोर्स क्या हो गया, F2 हो गया, और दोनों कैसे एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में है। तो इसको मैं ऐसे आगे पीछे आगे पीछे खिसकाऊंगा और एक ऐसा पॉइंट आ जाएगा जहां पर F1 equal to F2 हो जाएगा। और जैसे F1 equal to F2 होगा और force is a vector quantity, और दो वेक्टर अगर उनका मैग्नीट्यूड इक्वल है और उनकी डायरेक्शन दूसरे के ठीक अपोजिट है तो आंसर कितना आता है, जीरो आता है। तो यहाँ पर फोर्स कितना हो जाएगा उस केस में, जीरो हो जाएगा। तो अगर इस पॉइंट पर लगने वाला फोर्स जीरो है तो उस केस में क्या होगा, F1 will be equal to F2 होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी जिस पॉइंट पर फोर्स जीरो होगा उस पॉइंट पर F1 vector will be equal to F2 vector. अगर वेक्टर हटा के बात करूं, सॉरी यहाँ पर अगर वेक्टर के साथ तो माइनस साइन आ जाएगा, अगर वेक्टर हटा के बात करूंगा तो F1 will be equal to F2 आएगा in terms of magnitude. Clear है इतनी बात? तो ये कॉन्सेप्ट है। अब मुझे ये कंडीशन यहाँ पर लगानी है। अब ये कंडीशन लगाने के लिए मुझे क्या चाहिए भाई, ये डिस्टेंस चाहिए यहाँ से यहाँ तक। Let us say this distance is x, ये डिस्टेंस कितनी है, x है, और ये डिस्टेंस भी चाहिए यहाँ से लेकर यहाँ तक, और ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, देखो ये 40 है, सॉरी ये 0.4 है, तो कितनी हो जाएगी, 0.40 प्लस एक्स मीटर आ जाएगी। ठीक है, अब क्या लगा दो, फिर पहले क्या निकाल देंगे, F1 निकाल देंगे, एंड F1 is force due to this charge. तो यहाँ से मेरे पास F1 equal to कितना आ गया, nine into ten to the power nine into Q one की वैल्यू कितनी है, देखो 0.25 माइक्रोकुलाम, और इंटू क्यू टू की वैल्यू कितनी है, क्यू है, और अपॉन आर स्क्वायर, यानी कितना आ जाएगा, एक्स का स्क्वायर। और एफ टू की वैल्यू कितनी है, एफ टू है मेरे पास कितना, अगेन देखो nine into ten to the power nine into Q one, Q one यानी ये वाला चार्ज आ जाएगा, यानी कितना है मेरे पास 1 माइक्रोकुलाम, और इंटू में कितना आ जाएगा, क्यू आ जाएगा, यानी क्यू टू की वैल्यू कितनी है, क्यू है, अपॉन इस डिस्टेंस का स्क्वायर, यानी कितना आ जाएगा ये 0.40 प्लस एक्स का होल स्क्वायर, ऐसा कुछ आया। अब अगर यहाँ पर लगने वाला फोर्स जीरो है, यानी इससे एक्स डिस्टेंस है फोर्स जीरो हो गया है, तो उस केस में एफ वन इक्वल टू क्या हो जाएगा, एफ टू हो जाएगा। और एक और चीज, जहां पर लगने वाला फोर्स जीरो होता है उस कंडीशन को हम क्या बोल देते हैं, इक्विलिब्रियम। तो इसको ऐसे ही बोल सकते हैं हम, at equilibrium F one equal to F two. F one की वैल्यू पुट कर दो, कितना है मेरे पास देखो nine into ten to the power nine into कितना आ जाएगा ये point two five microcoulomb into Q, और अपॉन में आ गया मेरे पास कितना एक्स का स्क्वायर, और एफ टू की वैल्यू कितनी है देखो nine into ten to the power nine into ये आ गया मेरे पास कितना 1 माइक्रोकुलाम इंटू क्यू और अपॉन में कितना आ जाएगा ये point four zero plus x का होल स्क्वायर, ऐसा कुछ आया। देखो इससे ये कैंसिल हो जाएगा और यहाँ इस क्यू से ये क्यू कैंसिल हो जाएगा, ये माइक्रोकुलाम है, ठीक है, माइक्रोकुलाम से ये माइक्रोकुलाम कैंसिल हो गया, तो यहाँ कितना बच गया देखो point two five upon x square and this is equal to, ये आ गया मेरे पास कितना, यहाँ वन है ऊपर तो वन डिवाइडेड बाई ये आ गया मेरे पास कितना point four zero plus x का होल स्क्वायर, ऐसा कुछ आया। अब देखो, अब यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट स्टेप है, वो ये है, अब अगर पहली बार ये क्वेश्चन आपके सामने आए आप क्या करोगे, इसके होल स्क्वायर को ओपन करोगे, लेकिन ये नहीं करना है, ठीक है। और हर बच्चा पहली बार में यही करता है कि इसके होल स्क्वायर को ओपन करता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगाएगा, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई करेगा। नहीं, ऐसा नहीं करना है। क्या करना है, दोनों ओर परफेक्ट स्क्वायर बना दो। कैसे बनाओगे दोनों परफेक्ट स्क्वायर? देखो ये मेरे पास पॉइंट टू फाइव है, इसे मैं क्या लिख सकता हूँ, पॉइंट फाइव का स्क्वायर लिख सकता हूँ, आंसर आज लिख सकता हूँ, अपॉन में कितना आ जाएगा x square, this will be equal to, ये वन है ऊपर, इसे मैं क्या लिख सकता हूँ, वन का स्क्वायर लिख सकता हूँ, और नीचे कितना आ जाएगा ये, ये आ गया मेरे पास point four zero plus x का होल स्क्वायर। देखो ये स्क्वायर है, ये भी स्क्वायर है, दोनों को साथ लिख सकता हूँ मैं, यानी कितना आ गया ये पॉइंट फाइव अपॉन एक्स का होल स्क्वायर और प्लस ये आ गया मेरे पास कितना one upon point four zero plus x का होल स्क्वायर, ऐसा कुछ आया। देखो अगर पावर सेम होती है, सॉरी ये बीच में इक्वल है, अगर पावर सेम होती है इक्वल के इधर उधर तो बेस भी क्या होते हैं, सेम होते हैं। तो अगर पावर सेम है तो बेस भी सेम होंगे, इसका मतलब क्या हो जाएगा, तो इसका मतलब ये हुआ, कहाँ लिखूँ मैं, इधर लिख दूँ मैं, इसका मतलब ये हुआ कि this point five upon x will be equal to one upon point four zero plus x. अब क्रॉस मल्टीप्लाई करो इसको, अगर मैं अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना आ जाएगा ये, ये आ गया मेरे पास पॉइंट फाइव और into point four zero plus x and this is equal to x, ठीक है, सही है। अंदर मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा मेरे पास कितना, पाँच को बीस, यानी पहले क्या आएगा जीरो, फिर पाँच को बीस, फिर एक दो तीन, एक दो तीन, यानी पॉइंट टू आ गया, सिंपल पॉइंट टू आ जाएगा, और प्लस कितना आ जाएगा ये point five into x and this is equal to x, ये किसके बराबर हो गया, एक्स के बराबर हो गया। तो यहाँ से मेरे पास point two is equal to कितना आ गया ये एक्स माइनस का point five x, one minus point five कितना आया, पॉइंट फाइव आ गया। तो this is point two is equal to point five x. तो यहाँ से मेरे पास, यहाँ लिखूँ मैं, एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा, यहाँ मल्टीप्लाई में डिवाइड में आ जाएगा, कितना आ जाएगा ये point two upon पॉइंट फाइव इससे ये कैंसिल हो जाएगा, कितना है दो बट्टे पाँच, टू बाई फाइव मीटर। थोड़ा सॉल्व करो कितना आ जाएगा ये, पॉइंट पाँच को बीस, पॉइंट फोर मीटर। यानी यहाँ से इस चार्ज से पॉइंट फोर मीटर पर x इक्वल टू कितना निकल के आया, पॉइंट फोर निकल के आया। तो इस वाले चार्ज से पॉइंट टू फाइव माइक्रोकुलाम चार्ज से माइनस का पॉइंट टू फाइव माइक्रोकुलाम चार्ज से पॉइंट फोर मीटर पर अगर मैं इस चार्ज को रखूंगा तब यहां पर फोर्स कितना हो जाएगा, इस पर लगने वाला जीरो हो जाएगा। अब कभी कोई क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि भाई वन माइक्रोकुलाम से कितनी डिस्टेंस पर रखूंगा, तो इसमें ये ऐड हो जाएगा कितना, पॉइंट फोर, तो पॉइंट फोर प्लस पॉइंट फोर कितना आ जाएगा, पॉइंट एट आ जाएगा। यानी यहाँ से पॉइंट एट मीटर के डिस्टेंस में किस साइड में, राइट हैंड साइड में जब मैं इस चार्ज को रखूंगा, इस प्लस क्यू चार्ज को, तब इस पर लगने वाला फोर्स कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यहाँ बोल सकते हैं हमें इक्विलिब्रियम की कंडीशन इस पॉइंट पर देखने को मिलेगी। यहाँ बोल सकते हैं इक्विलिब्रियम की condition minus point two five microcoulomb से पॉइंट फोर मीटर पर पॉइंट फोर मीटर राइट में देखने को मिलेगी। तो ये क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे रिलेटेड क्वेश्चन आता है भाई। ओके नाउ अब एक क्वेश्चन मैं आपको यहीं पर इसी से रिलेटेड होमवर्क में दे रहा हूं। क्वेश्चन क्या देखो, क्वेश्चन लिखना बस सेम रहने देना, यही चीज है, बस यहां पर क्या करना, ई लिख देना, ई फॉर इलेक्ट्रॉन, ठीक है। और ये भी क्या है मेरे पास यहाँ ई है, या फिर थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर दो आप, इसको वन रहने दो, वन माइक्रोकुलाम, और इसको कितना रख दो, ट्वेंटी फाइव माइक्रोकुलाम लिख दो। कितना रख दो इसको, ट्वेंटी फाइव माइक्रोकुलाम। दोनों पॉजिटिव हो गए। अब बताओ अब लगने वाला फोर्स कहां पर जीरो होगा, ये आपको बताना है। ओके, क्लियर है बात। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, अगर एक क्वेश्चन आपने कर लिया ना तो समझ लो आपको थोड़ा बहुत चीजें समझ में आ रही हैं। ओके, अब मैं यहां पर लास्ट में एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहा हूं, उसके लिए मुझे ये चीजें मिटानी पड़ेंगी। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो या फिर नोट कर लो इसको, ठीक है, वीडियो पॉज करके मैं इसको मिटा रहा हूं। और एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहा हूं, और अभी तक ऐसा क्वेश्चन आया नहीं, अभी तक बड़े सिंपल सिंपल क्वेश्चन थे, हमारे पास वैल्यू दी थी, हमने फटाफट क्या कर दी, पुट कर दी, और डायरेक्शन की ज़्यादा हमने चिंता नहीं करी। लेकिन अगर मुझे क्या करना पड़ जाए, डायरेक्शन बतानी पड़ जाए कि बताओ भाई किस डायरेक्शन में मेरा फोर्स लग रहा है, ओके, तब कैसे हम आगे प्रोसीड करेंगे, वो अब हम क्या करने जा रहे हैं, डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक। नाउ अज्यूम कर लो, <clears throat> ऐसे लैंग्वेज नहीं लिख रहा, सीधे बता रहा हूं। तो क्वेश्चन नंबर आप कौन सा डाल देना, देखो पांचवा हो गया था वो वाला जो मैंने होमवर्क में दिया है, छठा क्वेश्चन डाल देना। मान लिया मेरे पास दो चार्ज पार्टिकल हैं और वो कहीं पर रखे हुए हैं, डायरेक्शन की बात हो रही है तो इसको मैं एक्स एक्सेस बोल रहा हूँ, इसको वाई एक्सेस, ये मेरे पास क्या ओरिजिन है। एक चार्ज पार्टिकल इस पॉइंट ए पर रखा हुआ है, ये मेरे पास पॉइंट ए है, यहाँ पर एक क्यू वन चार्ज पार्टिकल रखा हुआ है और इसकी वैल्यू कितनी है, वन माइक्रोकुलाम, ठीक है। उस तरीके से या फिर हाँ, वन माइक्रोकुलाम है, उस तरीके से यहाँ पर एक चार्ज पार्टिकल रखा हुआ है, इसको मैंने पॉइंट बी बोल दिया, और यहाँ पर एक Q2 चार्ज पार्टिकल रखा हुआ है, इसकी वैल्यू है मेरे पास कितनी, 2 माइक्रोकूलम, ठीक है, ऐसी कुछ भी वैल्यू अज्यूम कर लो। अब देखो, अब यहाँ पर क्या है, इसके कुछ कोऑर्डिनेट हैं। इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट, पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट क्या है, ए कॉमा या फिर वन कॉमा जीरो है, कितना है, वन कॉमा जीरो। और जो मेरे पास यहाँ पर पॉइंट बी है, इसके कोऑर्डिनेट है मेरे पास कितना, अगेन जीरो कॉमा वन, ठीक है, इसके कोऑर्डिनेट कितने हैं, जीरो कॉमा वन है। अब हमें बताना है कि इनके बीच लगने वाला फोर्स का मैग्नीट्यूड क्या होगा, साथ ही साथ ये बताना है कि उस फोर्स की डायरेक्शन क्या होगी, इसके अकॉर्डिंग बताना है, ठीक है, ओके। तो अभी हम ये नहीं बोल सकते कि Q1 से Q2 की ओर होगी, हमें Q2 से Q1 की ओर होगी, ओके। नाउ सबसे पहले, पहले मुझे क्या फाइंड करना पड़ेगा, इन दोनों के बीच का ये सेपरेशन वेक्टर फाइंड करना पड़ेगा। किया था ना हमने जब हमने Coulomb's Law का वेक्टर फॉर्म पढ़ा था, तो ये क्या हो जाएगा, सेपरेशन वेक्टर। और अब देखो फोर्स कैसा होगा, अगर मैं force on B due to A निकालूं, force on B due to A निकालूं, then this force will be in this direction. कहां की ओर होगा, इस डायरेक्शन में होगा। यानी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स हमेशा इस जो, जो लाइन इसको ज्वाइन कर रही है उसके अलोंग लाई करता है, तो या तो यहां की ओर होगा या फिर बाहर की ओर होगा। तो this is force on B due to A, इधर की ओर ये फोर्स लग रहा है यूं करके, okay, because both the charges are same. अगर दोनों का नेचर सेम है तो फोर्स विल बी रिपल्सिव। तो फोर्स कहां की ओर लगेगा, इधर की ओर। तो इसमें अगर फोर्स निकालूं तो ये फोर्स इधर की ओर जाएगा, तो this is force on A due to B, okay. लेकिन मुझे किसी एक को कैलकुलेट करना है, मैं इसे कैलकुलेट करूंगा ये निकाल सकता हूं, अगर ये कैलकुलेट करूंगा तो ये निकाल सकता हूं। तो मैं किसको कैलकुलेट कर रहा हूं, इसको कैलकुलेट कर रहा हूं। तो इस डायरेक्शन मुझे एक वेक्टर डिफाइन करना पड़ेगा, ये वेक्टर। तो ये वेक्टर क्या डिफाइन हो गया मेरे पास, ए बी डिफाइन हो गया। तो ये मेरे पास वेक्टर ए बी डिफाइन हो गया। तो this vector A B will be equal to क्या हो जाएगा बताओ, निकालो। ये मेरे पास क्या है, एक्स वन वाई वन, ये मेरे पास क्या है, x two y two. Then this vector A B will be equal to x two minus x one into I cap, फिर प्लस कितना आ जाएगा ये y two minus y one into J cap, okay, because vector A B निकालना है तो ऐसा डिफाइन होगा। तो एक्स टू की वैल्यू कितनी है मेरे पास, x two minus x one, x two की वैल्यू कितनी है, जीरो है, तो कितना आ जाएगा जीरो माइनस वन, यानी कितना आ जाएगा माइनस का वन, और इंटू कितना आ जाएगा I cap. Y two minus one, Y two की वैल्यू कितनी वन है, वाई वन की वैल्यू कितनी है जीरो है, तो कितना आ जाएगा ये जे कैप आ गया। तो यहां से मेरे पास vector A B equal to कितना आ गया ये माइनस का I cap plus J cap, यानी फोर्स इस वेक्टर ए बी की डायरेक्शन में लग रहा है। फिर मुझे क्या डिफाइन करना पड़ेगा, इस ए बी की डायरेक्शन में एक यूनिट वेक्टर। तो unit vector in the direction of A B, let us say this is N cap, तो एन कैप इक्वल टू कितना आ जाएगा ये A B vector divided by magnitude of A B vector, and this will be equal to A B vector कितना है मेरे पास माइनस का I cap plus J cap upon इसका मैग्नीट्यूड यानी कितना आ जाएगा अंडर रूट ऑफ इसके कंपोनेंट का स्क्वायर यानी माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन का square, this is equal to minus का आई कैप प्लस जे कैप और अपॉन में कितना आ गया ये अंडर रूट ऑफ टू आ गया, ठीक है। This is my unit vector in A B direction. अब फोर्स निकाल दो फिर, तो फोर्स की डेफिनेशन क्या होती है, force on B due to A this is equal to one upon यहाँ पे nine into ten to the power nine into कितना आ जाएगा ये Q one Q two upon R square. R square यानी क्या आ जाएगा ए बी के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, तो ए बी के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर इंटू यहाँ डायरेक्शन लिखनी है, तो डायरेक्शन लिखने के लिए किस डायरेक्शन में होगा ये, इस एन कैप की डायरेक्शन में, तो यहाँ कितना आ जाएगा इंटू एन कैप। इसका मैग्नीट्यूड वन होता है तो उससे कोई फर्क पड़ेगा नहीं हमको आंसर में, ठीक है। सिर्फ क्या लग गई यहाँ पर, अब डायरेक्शन ऐड हो गई। तो अब सीधे सीधे वैल्यू पुट कर देंगे, तो यहाँ से मेरे पास कितना आ जाएगा ये F B A is equal to nine into ten to the power nine into Q one की वैल्यू कितनी है again one microcoulomb, one microcoulomb into Q two की वैल्यू कितनी है मेरे पास टू माइक्रोकुलाम अपॉन इसका मैग्नीट्यूड कितना है रूट टू है, ठीक है, ये निकाल रखा है मैंने यहाँ पर, मैग्नीट्यूड कितना है रूट टू है, तो कितना आ जाएगा ये रूट टू का स्क्वायर इंटू यहाँ कितना आ जाएगा ये डायरेक्शन यानी कितना आ गया ये माइनस का I cap plus J cap और अपॉन में कितना आ गया रूट टू आ गया, ठीक है। तो यहाँ से मेरे पास F vector B A is equal to, solve करो इसको, nine into ten to the power nine into दो एकम दो, टू इंटू माइक्रोकुलाम माइक्रोकुलाम यानी ten to the power minus six into ten to the power minus six कितना आ गया ten to the power minus twelve upon root two का स्क्वायर कितना आ गया टू आ गया और इंटू में कितना आ गया ये माइनस का I cap plus J cap और अपॉन में कितना आया ये रूट टू आ गया, ठीक है। देखो इस टू से ये टू कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से मेरे पास vector F B A is equal to कितना आ गया नाइन इंटू ये ten to the power nine है, ये ten to the power minus twelve है, तो कितना बच गया ten to the power minus three बच गया और अपॉन में कितना आ गया ये रूट टू आ गया और डायरेक्शन क्या आ जाएगी इसकी, ये आ जाएगी माइनस का I cap plus J cap, ये रूट टू मैंने यहाँ रख दिया, ठीक है, क्लियर। तो यहाँ से मेरे पास क्या निकल के आया, थोड़ा सॉल्व करें इसको, तो ये हो गया मेरे पास कितना F B A equal to root two से मल्टीप्लाई रूट टू से डिवाइड कर दो तो कितना आ गया nine root two upon two हो जाएगा और into ten to the power minus three और I cap minus sorry I cap plus minus I cap plus J cap. तो this is force B A.
क्लियर है इतनी बात? तो डायरेक्शन के साथ इस तरह से हम क्या करते हैं, कैलकुलेशन करते हैं। ओके, अगेन आपने देखा होगा कि हमने यहाँ पर क्या रखा, मैग्नीट्यूड रखा। अगर यहाँ पर माइनस होता ना तो मैग्नीट्यूड रखते, टू रखते, उसका साइन नहीं रखते, ठीक है, ध्यान देना बात को। डायरेक्शन वाला खेल हम पहले कर चुके हैं कि भाई किस डायरेक्शन में फोर्स हमने पहले निकाल लिया, फिर उस डायरेक्शन में एक यूनिट वेक्टर डिफाइन कर दिया और उससे फिर क्या कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, प्रोसीड करेंगे। अब आप पूछोगे कि भाई ये फोर्स कितना होगा, फिर एफ बी ए बी कितना होगा, फोर्स एफ ए बी, बड़ा सिंपल है भाई, किसके बराबर होगा ये, माइनस का एफ बी ए के बराबर होगा। यही तो क्या है, न्यूटन्स थर्ड लॉ है और Coulomb's Law न्यूटन के थर्ड लॉ को फॉलो करता है। तो यहाँ से मेरे पास F A B is equal to, यहाँ माइनस लगा देंगे इसके फर्स्ट में, तो कितना आ जाएगा ये माइनस का nine root two upon two into ten to the power minus three, और कितना आ जाएगा ये माइनस का I cap plus J cap, ठीक है। इस माइनस को अंदर ले जाओ तो यहाँ से मेरे पास F A B is equal to कितना आ गया ये nine root two upon two और into ten to the power minus three और ब्रैकेट में कितना आ जाएगा I cap minus J cap. ये क्या हो जाएगी इसकी डायरेक्शन और ये मैग्नीट्यूड, ठीक है, क्लियर है बात। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, आई कैप जे कैप के टर्म में या फिर विद डायरेक्शन कैलकुलेशन इस तरीके से होगी। क्लियर, ओके। अगर खाली मैग्नीट्यूड निकालना है तो उससे पहले तो हमने यहाँ पर तीन चार क्वेश्चन कर लिए। तो this is all about questions on Coulomb's law. अब यहाँ पर Coulomb's Law में एक और नया कॉन्सेप्ट ऐड होगा और उस कॉन्सेप्ट को हम बोलते हैं प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन। और प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन पढ़ने के बाद हम यहाँ पर Coulomb's Law से रिलेटेड और भी क्वेश्चन क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। लेकिन फिलहाल के लिए जितना अभी तक हमने पढ़ा है उससे रिलेटेड क्वेश्चन ये हो सकते हैं और इनसे रिलेटेड क्वेश्चन ऐसे ही क्वेश्चन होंगे, बस डेटा क्या हो जाएगा, थोड़ा बहुत चेंज हो जाएगा, ठीक। आई होप आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो फिर कर दो फिर लाइक शेयर और सब्सक्राइब, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और ऐसे ही हमारा चैनल ग्रो करेगा। तो ठीक है, फिर आज के लेक्चर में इतना ही। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट क्लास में एक और नए टॉपिक के साथ। तब के लिए थैंक यू, धन्यवाद, बाय बाय।